नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारी यूटूब चैनल में दोस्तों केसे हैं आप सभी उमीद करते हैं कि माता भवानी के आसिरवात से आप बहुत ही अच्छे होंगे दोस्तों आज रातरी के 12 बजे से आपके रासी में चले माभवानी अब आने वाले 365 दिनों तक आप सभी के जीवन काल में माभवानी का किरपा रहने वाले हैं जिहां दोस्तों और आने वाले 365 दिनों तक आपके साथ जो बड़े घटना होने वाले हैं दोस्तों सुनकर आप बिल्कुली दंग रह जाएंगे जी हाँ दोस्तों यूँ कहें तो दोस्तों आपके जीवन काल में आने वाले 365 दिनों तक अनेक परकार के घटना होने वाली है लेकिन दोस्तों हम आपको आज की इस वीडियो में 6 बड़े इसे घटनाओं के बारे में बात करने वाले हैं जो कि दोस्तों आपके जीवन काल के लिए इतिहासिक बदलाब होगा एक परकार से कहें कि आपके जीवन काल के सबसे बड़े च्छे सपने होगे जो कि दोस्तों सच होने वाले हैं जी हाँ दोस्तों और जब इनके बारे में आप सुनेंगे तो दोस्तों आप सभी के होस उड जाएंगे लेकिन दोस्तों जब इनके एसलियत को आप चालेंगे तो दोस्तों आपके आखें नम हो जाएंगे और खुसे के आशु जलक आएंगे और आप इने रोग भी नहीं पाएंगे जो कि दोस्तों कुछ बातें ऐसी है कुछ खुश खबरी ही ऐसी है जो कि आपके आँखों में आशो तो लाही देंगे जिहां दोस्तों और दोस्तों इनके साथ ही आज की वीडियो में कुछ एसे विश्यस बातें बताने वाले हैं जो कि दोस्तों आज से आपको अपने जीव जीवन काल में कहीं न कहीं आपको आसफलता का मुझ भी देखना पड़ सकता है जहां दोस्तों इसलिए आज की इस वीडियो को आप बिलकुली मिश न करें और इन्हें सुरू से लेकर अंत तक बिलकुली ध्यान से देखिएगा क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जो भी बातें बताने वाले हैं जो साबधानी जो खुश खबरी बताने वाले हैं और जो उपाय बताने वाले हैं दोस्तों आज से आने वाले 365 दिनों तक आप से भी के जीवन काल में बिलकुली बरदान साबित होने वाले हैं जहां दोस्तों माभवानी के आसिरवात से अब किसको क्या दे दे जब देते हैं तो दोस्तों बस लोग आसर चकित हो जाते हैं और जो जलने वाले लोग होते हैं उनके होस ही उड़ जाते हैं और दोस्तों एसी कुछ चमतकारी घटनाएं अब आपके जीवन काल में होने वाले हैं जिनसे दोस्तों आप सभी को बता दे कि आज रातरी के 12 बजे से आपके सोचे हुए सपने पूरा करने वाले हैं जीवन काल में जो बड़े गल्ती आपने किया है दोस्तों उन켜 अब आप को आगवागत होना पड़ेगा इन्हें भी अब आपको करने से बचना होगा तो दोस्तों आज की इस वीडियो में तमाम जानकारी ग्रहों के गोचर पर निर्मित है जो दोस्तों आप से भी के जीवनकार से जूड़ी है कौन-कौन से बड़े खुश खबरी मिलेगी किन-किन 16 को लेकर आपको साब्धान रहना होगा कौन-कौन से बड़े कार जोई आश्य में आपकी पूरी होकर रहेंगे इन सभी की विश्तरी जानकारी देंगे जो की ग्रहों के गोचर पर आधारित है तो दोस्तों इन्हें आंतर तक देखना अब आपका दाइत होगा उश्य पहले दोस्तों जो ये माभावानी के सच्चे भक्त इस बीडियो को देख रहे हैं दोस्तों बीडियो को एक प्यारा शालाइक अवस्य कर दें और इनके लिए कमेंड बॉक्स में लिख दें जै माभावानी दोस्तों माभावानी की आसिम आसिरवात आप से भी को प्राप्त होगा कभी भी दुख आपके जीवन काल में दस तक नहीं देंगे जिहां दोस्तों तो दोस्तों जरू लिखेगा और दोस्तों आप इस चैनल पर नई हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें साथी बेल आइकन को प्रेज करके और पर स्लेट कर लें तो आये दोस्तों बात करते हैं, शुरुआत करते हैं माभवानी के एक बहुती अच्छे ग्यान से, एक बहुती अच्छे विचार से, जो कि दोस्तों आपको इन दोनों में एक इक्छा सक्ति जागरित होगी, और दोस्तों यहाँ बात हैं, आपको आगे चलकर बहुती काम्य लेकर जाएंगे दोस्तों बात करते हैं दोस्तों माभवानी का एक सचा भक्त अपने जीवन काल में बहुती निरास और हतास हो चुके थी उन्हें अपने जीवन काल में कोई भी राह नहीं दिख रहा था कि अपने जीवन काल से आखिर आगे कैसे बढ़ें क्यों उनके जीव रूपी प्रात्ना से माभवानी बहुती जादा प्रशन हुई और उनके समक्ष परकट होकर उनसे पूछा कि आखिर क्या परेशानी है तो उनके मन में यह सवाल होता है कि हेमा अगर इस वर सचितानंद है जो खुद सत्चीत और आनंद से बना है तो संसार में इतना दुख क नहीं हो सकता यही सवाल वह माभवाने से पूछते हैं माभवानी उन्हें कुछ कहने से पहले या समझाने के लिए नदी के उस पर जाने के लिए काता है और उनके हाथों में नाव के एक ही पतवार को देता है और वह नाव पर बेठ जाता है और जब एक ही पतवार से तुम्हें समझाना चाहता हूँ कि जिस परकार एक पतवार से नाव आगे नहीं बढ़ता उसी परकार जीवन में सुख और दुख जीवन के दो पतवार हैं अगर सुख ही सुख हो तो जीवन का नाव आगे नहीं बढ़ता दोनों वारी वारी से चलानी पड़ती है तभी किन पहुंचोगी क्योंकि मन में दुख से तदाद में बेठा लेते हैं इसलिए आपकी पीड़ा बहुती मालूम होती है वही मन फिर सुख की खोज करता है बिना या समझे कि सुख दुख का ही एक रूप है सुख हो या दुख दोनों एक समान से देखें ये दोनों लहरे हैं आत सचा लगा तो दोस्तों वीडियो को एक प्याराश लाइक अवस्य कर दें और इनके लिए कमेंड बॉक्स में लिख दें जैमा भवानी तो आई दोस्तों इसलिके साथ बात करते हैं कि आज रातिरी के 12 बजे से आने वाले 365 दिनों तक माभवानी आपके रासी पर जाने वा मिशना करें और सुरू से लेकर अंग तक जरूर देखिएगा क्योंकि दोस्तों वीडियो के मद मद में इसी विश्यस बाते हैं जिने जानना आपके लिए बहुत ज़्यादा आवसक हैं तो दोस्तों बात करते हैं दोस्तों समाजिक तथा धार्वी गति वीडियो में आपका निश्वार्थ योगदान आपकी उचित पाहचान बनाएगा ग्रह गोचर बहुत ही अनुकुल है आपकी कोई आर्थी गोजना भली भूती हो शकती है अधिक तक काम सुचारू रुप से बनते जाएंगे मन में सकुन और सांती रहेगी किसी विशेश कार को पूरा करने के लिए चल रहे आपके प्रयासों को आज काम्यावी मिल शकती है समाजिक दारा बढ़ेगा तथा कई परकार की गति वीडियों में वैस्ता भी रहेगी घर की सुख सुविधाव समंधित खरिदारी परिवार जनो भी देगा कोई सुख समाचार मिलने से अब अपने अंदर आत्म विश्वास और नई उर्जा महसूस करेंगे दोस्तों आप कुछ इस पेसल कारे करने जा रहे हैं तो पहले तो आलोचना होगी और बाद में लोग आपके पक्ष में भी आएंगे इसलिए लोगों की परवा दिनचारिया में से कुछ समय सुकुन और मोज मस्ती के लिए भी निकाल लेंगे रिस्दारत धा मित्रों के साथ वर्तलाव अत्वा मेल मिलाव से कई समस्याओं का हल भी निकलेगा आज आप सारे रिक रूप से अत्यदिक उर्जावान और सक्री महसूस करेंगे अपने किस सफलता देगा किसी समाज से वहासRad सथाकी पर्ती आपका विश्च efficiently रहेगा आपकी समाज में भी पाचान बढ़ेंगे अब अपनी कारे परणारiji में बेहतरीन सुधार लाएंगे किसी विश्च Markus कार के परती आप की महनत कामयाब होगी किसी विश्च्देक्ती मुलाकात भी हो सकती है सुकुन पाने के लिए अतादमी गत्ती विदियां में भी कुछ समय जरूर बेतित करें दोस्तों इस समय व्यवसाय समंधी पार्टियों के साथ संपर्क बढ़ा है समय अनुकुल है व्यवसाय में बरतमान कारवरी सुचारी रूप से चलते रहेंगे दोस्तों गत्ती विदियों में सुधार आएगा विरूदियों की गत्ती विदियों को नदर अंदाज ना करें इस समय व्यवसाय समंधी कोई भी रिक्स लेना फाइदे मन रहेगा नुकर में कोई महत्यपुन जिम्यदारी आपके उपर आ सकती है प्रोमोशन मिलने का योग भी बन दोस्तों आप बिजनेस में चलरी परेशानिया से रहत मिलेगी आपके आर्थिक दिरिष्टे से समय बहुत ही अनुकुल है कि सम्भावना सामने आएगी वैपपर तता कामकाज में कुछ ठोस वह महत्यपुन निने लेंगे जो की बिलकुल शही सावित होंगे इसे में नोक आपको कोई नहीं विगार सकता है शिर्फ अपने उपर हिमत और विश्वास रखें अपने इससे ही कारेकरने में उन्नती और चमतकारी हासिल करेंगे दोस्तों धार्मिक और समाजी कामें में आपका रुजहान बढ़ेगा इसे मानसिक और आत्मिक शुकुन मिलेगा से चि की विवादों को दूर करने के लिए की गई कोशिसों में सफलता मिलेगी दोस्तों आपके वहीं लव-लाइब की बात करें तो घर में आपसे समझ जिसे का कुछ अभाव महसूस होगा प्रेमे प्रिम का दोनों एक दूसरे की भावना और परसितिया को समझेंगे दामपत के बारे में देखा जाएं तो आपके स्वास्त ठीक रहेगा स्वास्त से सवंधी किसी भी परकार की लापारवाई ना करें अपने नेवीद जाच अवस्व करवाएं मौसम के बदला समंधी परेशानी से अपना बचावर रखें जोस्तों आप बात करते आपके उपाय के के लुए दोस्तों आप आगरचमी द्धन प्राप्टी करना चाहते हैं तो दोस्तों सुकरवार के दिन मानलक्षमी के मंदिर में जालू दान करें और कनक धारा सुरोत का पाठ करें ऐसा करने से मानलक्षमी प्रशन होती है और आशिरवाद देती है इसके बाद असोग की बॉक्स में जर्मा भवानी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक सियर जरूर करें धन्यवाद